नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। बात करना चाहूंगा मध्य प्रदेश की राजनीतिक सियासत के बारे में। ज्योतिरादित्य संग 22 विधायकों ने मिलकर बड़ा कदम उठाया था जब कमलनाथ की सरकार बनी थी, उसके 15 महीने बाद। 15 महीने के समय तक उन्होंने इंतजार किया कि कमलनाथ कोई ऐसा काम करेंगे जिससे कांग्रेस पार्टी का नाम होगा और राज्यों में शांति यहाँ पर रहेगी। और जिस तरीके से तमाम जनता इस उम्मीद पर कांग्रेस पार्टी को देख रही थी कि वो जनता के लिए कोई फैसले लेंगे, लेकिन कमलनाथ की सरकार पर निशाना साधते हुए विधायकों ने कहा कि उन्होंने सिर्फ जनता को लूटा, भ्रष्टाचार किया, इसके अलावा कोई काम नहीं किया। लेकिन अब 2023 आ, लग चुका है, दूसरा दिन है आज 2023 का। जिस तरीके से यहाँ पर चर्चा है, इस साल के अंत में चुनाव है, तो उस चुनावी चर्चा के बीच बीजेपी टिकट काटने के लिए जानी जाती है। ये आपने सुना गुजरात चुनाव में जिस तरीके से सिटिंग विधायकों को घर बैठा दिया गया, क्योंकि बीजेपी चाहती है युवाओं को मौका मिले, एक्सपीरियंस उनका साथ दे, और वही कुछ मध्य प्रदेश में भी देखने को मिलेगा। शिवराज करीब 12 मंत्री और सिंधिया खेमे के करीब 4 मंत्रियों के नाम सामने आ रही हैं जिनका इस बार टिकट कट सकता है। लेकिन बागी विधायकों की जब भी हम बात करते हैं, किसी भी राज्य में बात करें या किसी पार्टी से बात करें, बागी विधायकों को पसंद नहीं कि उनकी कोई टिकट काटे, उनके खिलाफ कोई जाए या उनके, उनके पद को लेकर कोई फैसला हो। यह महाराष्ट्र में बहुत बखूबी देख चुके हैं। जब भी किसी ने कोई बड़े पद की मांग करी, अगर उसको वो पद नहीं मिला तो वो नाराजगी भी जाहिर करता नजर आया। अब वही सवालात यहाँ पर उठ रहे हैं फिर से मध्य प्रदेश में। कांग्रेस पार्टी से उम्मीद की जा रही थी कि वो अपने तमाम नेताओं को वापस लाने के लिए हर पुरजोर कोशिश करेगी, लेकिन कांग्रेस ने एक तरीके से अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार ली, ये कहते हुए कि जो बिके हुए हैं, जो गद्दार है, वो 24 कैरेट के गद्दार हैं, गोल्ड की तरह ही, उन पर कोई विश्वास ना करे तो बेहतर है। बीजेपी ने ना जाने क्यों रखा है, वो भी जल्द से जल्द इनको छोड़ दे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। लेकिन विधायकों की अगर बात आई है तो विधायकों के समर्थन से सरकार के मुख्यमंत्री चुने जाते हैं। सरकार चुनी जाती है जनता के दम से, जनता वोट करती है तो पता चलता है कि किस पार्टी की जीत हुई। लेकिन पार्टी जीतने के बाद अपने मुख्यमंत्री चेहरे का ऐलान करती है तो सरकार यहां पर बनाने का काम जनता करती है, लेकिन सरकार का मुख्यमंत्री चेहरा कौन बने ये विधायक तय करते हैं। और ये हमने बखूबी देखा था मध्य प्रदेश में, जब यहां पर सिंधिया के साथ विधायकों ने मिलकर शिवराज को मुख्यमंत्री बना दिया था। तब सिंधिया ने शिवराज की बहुत तारीफ करी थी, मोदी शाह की बहुत तारीफ करी थी, बीजेपी के गुणगान गा रहे थे जो उससे कुछ महीने पहले कांग्रेस की बुराई कर रहे थे। लेकिन आज उन्हीं विधायकों को लेकर सवाल आते हैं कि अगर उनमें से किसी एक का भी टिकट कटता, हम तो चार की नहीं, हम किसी एक की बात कर रहे हैं, अगर किसी एक का भी टिकट कटता है तो डर का माहौल सभी विधायकों में होगा कि उनका पद भी जा सकता है। और ऐसे में उनके हाथ से अगर उनका पद जाता है, बीजेपी के कुछ नियम भी हैं कि एक परिवार एक पद, यानी कि सिंधिया के अगर घराने से देखा जाए, आज jyotiraditya scindia सामने आई हैं, लेकिन कल को अगर उनका बेटा महाआर्यमन सामने आना चाहता है तो क्या उनको पद नहीं मिलेंगे? बिल्कुल नहीं मिलेंगे, ऐसी बात साफ रहती है, खासकर बीजेपी पार्टी में। तो ये कुछ शर्तें हैं जो बीजेपी के कहीं ना कहीं सिंधिया खिलाफ, सिंधिया के विधायकों के खिलाफ जा सकती हैं। इन्हीं शर्तों पर शायद हो सकता है कि कांग्रेस में वापसी की ओर देखें, ना कांग्रेस में वापसी की ओर देखें तो कम से कम बीजेपी का साथ छोड़े। लेकिन अभी तक जो मजबूती नजर आई है, अभी तक जो फैसले नजर आए हैं, वो सिंधिया के विधायकों के समर्थन में है। लेकिन जैसा कि हमने बात करी कि अगर एक भी विधायक का टिकट कटने की बात सामने आती है तो डरे हुए होंगे सारे के सारे विधायक। सिंधिया को उड्डयन मंत्री बना दिया गया, सिंधिया को मुख्यमंत्री बना दो, ऐसी बातें निकलकर सामने आ रही है। और यहाँ पर अगर बात करें, सिंधिया के विधायक ने ही अभी कुछ हफ्ते पहले एक बयान दिया था कि अगर दिग्विजय सिंह मुख्यमंत्री होते तो हम कभी भी पार्टी को नहीं छोड़ते, क्योंकि दिग्विजय सिंह एक ऐसे वट वृक्ष हैं जो अपने आप को हमेशा मजबूत स्थिति में रखते हैं, लेकिन वो झुकाव भी जानते हैं किसके सामने कब झुकना है, किसके सामने कब हार माननी है और किसके फैसले को सराहना है। तो ये बात दिग्विजय सिंह जानते हैं। लेकिन क्या कमलनाथ को मुख्यमंत्री के तौर पर आगे करते हुए यहाँ पर उनके खिलाफ जाए कांग्रेस पार्टी और दिग्विजय को एक बार फिर से मौका दे, ये देखना दिलचस्प होगा कि अगर विधायकों की वापसी करानी है, ये बात तो तय है कि एक दो विधायक भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। तो ऐसे मध्य प्रदेश की सियासी सत्ता विधायकों के समर्थन से चल रही है। आपकी क्या राय है कि क्या सिंधिया का साथ छोड़ विधायकों को वापस आना चाहिए, क्योंकि सिंधिया की तरक्की हो रही है लेकिन वो विधायक कौन है, उनके नाम कौन जानता है, ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है। तो क्या विधायक बड़ा कदम उठाएंगे या नहीं, अपने राय कमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।